अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, हम जमात हफ्तम के जुग़राफ़िया के सबक नंबर छः कुदरती खित्ते में ताइगा के खित्ते की मालूमात हासिल कर चुके हैं। आइए अब हम अगला मौज़ू घास के खित्ते, स्टेप्स और परेरी के मुतालिक मालूमात हासिल करते हैं।
ज़मीन पर तीस दर्जे से पचपन दर्जे शुमाली व जुनूबी अर्ज़ुल बलदों के दरमियान बर्र-आज़मों के अंदरूनी हिस्सों में घास के खित्ते पाए जाते हैं। उन्हें अलग अलग इलाकों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। मसलन यूरेशिया यानी यूरोप और एशिया के घास के खित्ते को स्टेप्स, जनूबी अफ्रीका में वेल्ड, जनूबी अमरीका में पंपास, शुमाली अमरीका में परेरी और ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स के नाम से जाना जाता है। घास के इन खित्तों में थोड़ा बहुत फ़र्क पाया जाता है। घास के इस खित्ते में घास की ऊंचाई कम होती है। अब यहाँ की आबो हवा के बारे में जानते हैं। गर्मियों में यहाँ का दर्जा हरारत तकरीबन सैंतीस दर्जे सेल्सियस होता है और सर्दियों में ज़ीरो दर्जे से भी कम हो जाता है। यहाँ बारिश का सालाना औसत 400 से 600 मिलीमीटर होता है। मतलब यहाँ बारिश कम होती है। ज़्यादातर बारिश गर्मियों में होती है। आइए अब यहाँ की आबो हवा का कुदरती नबातात पर क्या असर होता है देखते हैं। कम बारिश के नतीजे में यहाँ घास के वसी व अरीज़ मैदान नज़र आते हैं। यहाँ की घास कम बुलंद और तेज़ी से बढ़ने वाली होती है। सर्दियों में यहाँ घास ख़त्म हो जाती है। इन इलाकों में एल्डर और पॉपुलर वगैरह दरख्त पाए जाते हैं। अब देखते हैं यहाँ की हैवानी ज़िंदगी। किसी भी इलाके की आबो हवा और कुदरती नबातात का असर वहाँ की हैवानी ज़िंदगी पर पड़ता है। घास के इन खित्तों में हिरन, घोड़े, कुत्ते, भेड़िए, जंगली बैल, खरगोश, कंगारू, डेंगू वगैरह हैवानात पाए जाते हैं। डेंगू एक कुत्ते की नस्ल है। ये जंगली जानवर भी है और पालतू जानवर भी है। कुत्तों की नस्ल में ये बड़ा फुर्तीला और मज़बूत होता है। इनके अलावा बकरियाँ, भेड़ें, गाय, बैल, घोड़े, गधे वगैरह यहाँ के पालतू जानवर हैं।
इसके बाद यहाँ की इंसानी ज़िंदगी के बारे में जानते हैं। घास के मैदानी इलाके होने के सबब यहाँ का ख़ास पेशा गल्लाबानी है। पहले यहाँ के लोग एक मकाम से दूसरे मकाम भटकते हुए ज़िंदगी गुजारते थे। यहाँ के लोग चमड़ों के खेमे में रहते हैं। इन इलाकों में करगेज़ कबायली लोग रहते हैं, जो अपनी ज़िंदगी एक मकाम से दूसरे मकाम भटकते हुए गुजारते थे। लेकिन वक्त के साथ इनके रहन सहन में बड़ी तब्दीली आई और ये पक्के मकानात बनाकर रहने लगे हैं। इन, इनके इलाकों में गेहूं की खेती होती है।